अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं आलू की भजियाँ और Pyaz ki bhajjiyan. भजियाँ खाने के लिए आपको बारिश के मौसम का इंतज़ार नहीं करना है, क्योंकि Dubai में बारिश होती ही नहीं है। तो इसीलिए जब भी मन करेगा भजियाँ बना के खाएं और चाय के साथ एंजॉय करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने दो प्याज को छील लिया है जो कि मीडियम-साइज़ का है, और एक आलू भी ले लिया है जिसको वॉश करके रख लिया है, इसका छिलका नहीं उतारा है। आलू और प्याज को हम फूड प्रोसेसर में डाल के इसके स्लाइसेस बना लेंगे। मेरे पास है ब्लैक डेकर का फूड प्रोसेसर, जो कि मैं मैक्सिमम वेजीज वगैरह सब इसी में चॉप कर लेती हूँ। इसे टाइम सेविंग भी होता है और ये मेरा बहुत ही फेवरेट अप्लायंसेस है किचन का। अगर आपको भी ये फूड प्रोसेसर परचेज़ करनी है तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी, आप वहां से परचेज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आलू और प्याज की स्लाइसिंग हो गई है। तो अब आगे बढ़ते हैं और बनाते हैं बैटर। भजियों का बैटर बनाने के लिए हमें लेना है एक cup besan का आटा, gram flour और चने की दाल का आटा भी कहते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे क्वार्टर teaspoon हल्दी, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक teaspoon नमक, आधा teaspoon baking soda, quarter teaspoon garam masala powder, half teaspoon ginger garlic paste और ज़ीरा ऐड कर लेंगे। अब हमें बनाना है एक स्मूथ सा बैटर। तो इसमें हम ऐड करेंगे पानी। बैटर की कंसिस्टेंसी ना तो ज़्यादा थिक रहेगी और ना ही ज़्यादा रनी रहेगी, तो एकदम मीडियम रहेगी। और ख़याल रखें कि इसमें कोई भी लम्स ना हो। बैटर तैयार है। तो अब बारी आती है आलू की भजियाँ बनाने की। तो सबसे पहले हम बनाएंगे आलू की भजियाँ। ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम भजियाँ तलना स्टार्ट कर देंगे। तो इस तरह से आलू की भजियाँ और Pyaz ki bhajjiyan दोनों को हम deep fry करेंगे और इसके बाद हम बनाएंगे एक स्पेशल चाय। उस चाय के साथ इन भजियों का मज़ा ही कुछ और आता है। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, और आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक कर दें और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कर लें। आलू की भजियाँ तो बनके तैयार हो गई है। अब बारी है Pyaz ki bhajiyon की, और हमारी Pyaz ki bhajjiyan भी बिल्कुल तैयार है। तो चले बनाते हैं एक मैजिकल चाय जिसकी बात मैं कर रही थी। बहुत ही हेल्दी और रिफ़्रेशिंग चाय है। इसको आप कावा भी कह सकते हैं।
तो मैं ये कावा बना रही हूँ दो लोगों के लिए। तो यहाँ पे हमें पानी लेना है चार cup पानी और उसमें ऐड करेंगे अदरक, लेमन और छोटी सी एक सिनेमन स्टिक और ढेर सारा पुदीना। और इसमें ऑप्शनल है, आप चाहो तो सौंफ भी डाल सकते हैं, बट मैं सौंफ कभी-कभी डालती हूँ, मैक्सिमम टाइम मैं यूज़ नहीं करती हूँ। और इस पानी को इतना बॉईल करना है, जो चार cup पानी है वो दो cup हो जाए। पानी को कम्प्लीटली ज़िराना है जब तक कि ये दो cup नहीं बन जाता। मैं और मेरे हस्बैंड सबसे पहले सुबह में उठ के यही चाय पीते हैं क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी है और वेट लॉस के लिए भी बहुत हेल्पफुल है। तो चाय हमारी तैयार है सर्व करने के लिए। सर्व करने से पहले हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा हनी। हमें ये चाय बहुत पसंद है तो आप भी इस चाय को ट्राई करिएगा ज़रूर से। अगर आप इस चाय को एक बार ट्राई कर लेंगे तो ये आपकी one of the favourite चाय बन जाएगी। तो लीजिए हमारी शाम की चाय और भजियाँ तैयार है एंजॉय करने के लिए। तो आप भी इसको बनाएं, ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपके कुछ भी क्वेश्चंस हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगी। या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकते हैं। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक ऑलरेडी मैंने दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं शेयर कर दूँगी। तो चलें फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।